कि आज का मारा टॉपिक जो है वो है काइनेटिक कि मॉलिक्यूलर थियूरी ओफ गैसे वन ओफ दे मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक्स थर्ड चैप्टर काइनेटिक मॉलिक्यूलर थियूरी ओफ गैसे इसको समझना भी इतनों कि मुश्किल नहीं है ना कि त्यादा रॉकेट साइंस है इजी सी चीजें बड़ थोरी सी इक्वे किनेटिक मॉलिक्यूलर थियूरी ओफ गैसे अभी तक जो चीजें हमने स्टेडी की हैं इन चैप्र नंबर थ्री दोज वर दगैस लॉज हमने डिफरेंट किसम के जूंसे हैं गैस लॉज जूंसे हैं वो स्टेडी की हैं अब वो गैस लॉज कैसे डिराइव हुए थे बरिफन्ट गैस लॉज जो हैं वो आ गयी अब हम कनेटिक मॉलिक्यूलर थूरी की जो बात करेंगे तो इसमें हम भोड़ेसी ही स्टेडी करेंगए क्यूंके आपकी बुकमे उतने कुछ नेम्ज विधीर जो हँँने जो जो आज हमारी शुकल में वजूद है यह किसी एक का काम नहीं ही है इसमें different scientists ने different times के अंदर अपने-पने contributions जो उन्ती है वो पेश की है main जो सबसे पहला बंदा है जिसने इसको पेश की थी सबसे पहले that is Bernoulli Bernoulli in 1738 जो उन्ता है he put forward the kinetic theory for gases सबसे पहला बंदा जो kinetic theory के अंदर हमें नदर आता है इसने पेश की थी that is kinetic theory of gases उस बंदे का नाम क्या था Bernoulli इसके बाद क्या हुआ जब इसने इसको derive किया या propose किया तो फिर उसके बाद जो scientist हमें अंदर आता है that is Colossius Colossius ने 1857 के अंदर जुनता है kinetic theory से deduce किये gas laws जो हमने gas laws उपर study किये हैं he deduce gas laws from kinetic theory of molecules of gases kinetic theory of gases से उसने gas laws को जुनता है वो deduce किया है उसके बाद आता है जी नमबर 3 पे Maxwell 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 एक और scientist है इसने क्या किया इसने propose किया law of distribution of velocities अब यह law क्या है यह भी हम आगे इसकी detail में जब जाएंगे तो study करेंगे law of distribution of velocities this was proposed by Maxwell उसके बाद आ जाता है हमारे पास number 4 के उपर Boltzman Boltzman ने क्या किया इसने study की energy को इसने energy को study किया कि different gas के molecules के अंदर energy की distribution जूनती है वो किस तरीके से होती है कौन से molecules जएदा energy रखते हैं कौन से कम रखते हैं उसकी detail पे इस बंदे ने जूनता है काम किया और फिर last one is vendor wall इसके भी काफी contribution है kinetic molecular theory के अंदर तो यह थोड़ी थी history थी आपके book में भी इसने mention कि इनके नाम और इनके काम जो हैं वो आपने याद रखने हैं आपको आपसे पूछे जा सकते हैं अब हम आते हैं जो main इसके postulates हैं जो main points है postulates of kinetic theory कि kinetic theory कहती ही क्या है उसके क्या points है वो क्या-क्या बाते हैं हमें बताती है kinetic molecular theory उसको हम देखते हैं number one सबसे पहले वो कह रहा है जी के हर gas जुनती है वो उसके अंदर चुटे-चुटे small particles होते हैं जिनको हम molecules कहते हैं ठीक है ये बात तो सही है मैं पता है कि तमाम all gases are exist of small particles very large number of very small particles जो कि क्या है molecules कहते हैं gases like अब वो कह रहा है जी helium neon बगारा के monotomic ये तारी बाते हम पहले चैप्टर में पढ़के आए वे हैं monotomic molecules होते हैं monotomic का क्या मतलब है कि उनका एक अकेला atom ही as a gas exist करता है लेकिन जो उन्ती दूसरी gases होती है वो अकेली exist नहीं करती है वो दो-दो के pairs में exist करती है h2, n2, o2, etc. second postulate उतका ये कहता है कि जो gas के molecules है उनकी movement के बारे में है gas molecules move half-hatherly, half-hatherly का क्या मतलब है कि उनकी कोई particular direction नहीं होती वो randomly हर direction के अंदर move करते हैं और जब वो move करते हैं तो वो wall of the containers के साथ टक्राते भी है, collide करते हैं और collide करने के बाद अपनी direction को change कर लेते हैं ज़री सी बात है जब वो किसी चीज के साथ जा के टक्राएंगे तो फिर उनकी और direction में वो move करेंगे अब third point, third point पर वो यह कह रहा है कि जो pressure exerted by a gas अगर एक container के अंदर हम कहते हैं जी इस gas का इतना pressure है तो जो pressure होता है वो क्या होता है? pressure exerted by gas is due to the collision pressure इस वजह से होता है कि वो जो collision होती है between molecules and wall जब वो wall से जा के टक्राते हैं तो वो wall के उपर एक pressure reply का रहे होते हैं जो कि gas का pressure होता है number four, number four यह वो यह कह रहा है कि जो उनसे हैं gas के molecules उनके दरमियान बहुत ज्यादा empty spaces होती है अगर यह एक gas molecule है तो उनके अंदर very large empty spaces जो उनसी है वो मुझूद होंगी मतलब कि वो क्या है वो widely separated है उनके दरमियान distance बहुत ज्यादा मुझूद होता है तो यह था जी चार point से next point पे वो कह रहा है जी के number जो उनसी इनके अंदर forces हैं forces of attraction वो बिलकुल ना होने के बराबर है no forces of attraction किसके किसके दरमियान between the molecules इसकी वज़ा क्या है कि molecules बहुत जादा दूर होते हैं इस वज़ा से इनके दरमियान में कोई forces of attraction जूनती है वो exist नहीं करती number six पे वो कहता है जी के जो actual volume है gas का actual volume of the molecules वो negligible है is negligible compared to the volume of gas अब इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि अगर यह एक गैस है तो इस गैस के अंदर molecules जोंते हैं वो पहले वे हैं अब यह one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve अब अगर मैं twelve particles को एक अठा रखूं तो उनका actual volume जो है वो यह तो यह है actual volume लेकिन जो volume of gas है वो बहुत ज्यादा होता है तो वो यह कह रहा है कि जो actual volume of molecules है वो volume of gas की निस्बत इस volume की निस्बत बहुत ही कम होता है negligible होता है क्योंकि उनके दर में spaces बहुत ज्यादा होती है तो अगर तमाम molecules को लादा करके इकठा करके उनका volume देखा जाए तो वो volume जो होता है बहुत ही कम होता है उसकी निस्बत जो के overall gas की शकल में उनका volume होता है सेवंथ पॉइंट इस वो कहता है जी के जो motions of molecules होती है motion of molecules in a gas इनके उपर gravity का no effect होता है gravity जोंती है वो इनके उपर effect नहीं करती negligible effect करती है no gravity effect अगर यह नहीं है कि gas के molecule जोंता है अगर यह जमीन के उपर पड़ा वाया तो यहां पर जोंते हैं वो इकठे हो जाए और उपर जोंते हैं वो नहीं यह equally distributed रहते हैं gravity का effect उन पर ना होने के बराबर होता है और last और very important point वो यह है कि जो किसी भी gas की यहां पर एक नहीं definition भी हम जो temperature की पढ़के आते रहे हैं कि किसी भी gas किसी भी चीज की जो kinetic energy होती है वही उसका temperature होता है वो बात हमें यहीं से पता चली वो कहता है जी average kinetic energy average kinetic energy of the gas molecules वो किस पर depend कर रही है वो depend कर रही है temperature के उपर जितना ज्यादा temperature होगा उतनी gas के molecules की kinetic energy ज्यादा होगी उतनी speed से वो move करेंगे इदर उदर और जितना temperature कम होगा उतनी उनकी kinetic energy जुनसी है वो कम होगी यह था जी आपके पास 8 points से kinetic molecular theory के जो के आपको याद होने चाहिए और उनकी detail आपको पता होने जी तो यह तो था हमारे पास general main postulates अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे इसमें हम थोड़ी सी equations और थोड़ी सी उन चीज़ों को देखते हैं जो different scientists ने इनके अंदर क्या की हैं add up कर दी है अब इसके अंदर सबसे पहले जूंता है वो आता है R.J.Clausius एक scientist का नाम है R.J.Clausius इसने जूंता है सबसे पहले हमें एक equation दी है about pressure अब pressure क्या होता है pressure की अगर आप definition पढ़ें तो pressure is force per unit area किसी भी unit area पे लगने वाली force को हम क्या कहते हैं हम pressure कहते हैं तो अब ये जो equation हमें यहां से Clausius ने दी है वो हमें क्या बताएगी कि जो gas का molecule different direction में move कर रहा है तो वो किसी unit area के उपर जब जाके टकराएगा तो कितना pressure उसका होगा तो ये equation जोनती है ये कहां से derive हुई है ये उसने हमें नहीं बताया equation is PV is equal to 1 over 3 M N C dash ये C bar का square ये आपके पास एक नई equation जोनती है Clausius ने दी है जो के हमें gas के pressure के बारे में बताएगी यहां पर हम देख लेते हैं P is pressure V is volume M is mass किसका mass of one molecule एक molecule का कितना mass होगा ये वो है capital N is the number of molecules जो के आपके container के अंदर मुझूद है and C is C bar square is mean square velocity ये चार की चार चीज़े तो हमें easily समझ आती है pressure volume mass number ये C square जोनता है ये एक निया concept है इसको हम जोनता है यहां पर समझ लेते हैं कि mean square velocity क्या होती suppose करें जी ये एक gas container है इसके अंदर different molecules मुझूद है अब ये जरूरी नहीं है कि अगर इसके अंदर 10 molecules है तो 10 की 10 की जोनसी है वो same velocity होगी इसमें से हो सकता है इसकी velocity कुछ और हो इसकी velocity कम हो इसकी velocity सबसे जादा हो इसी तरह ये different gas के molecules different velocities के उपर जुनते हैं distribute हुए होते हैं तो जो हम आगे हम पढ़के आए हैं हिस्ट्री में कि Maxwell ने क्या दिया था Maxwell proposed law of distribution of velocities तो वो यही कि gas के जोनसे molecules मुझूद हैं उनकी जोनसी velocity है वो differently कैसे distribute होती है उसको किस law के सुरू जो है हम find out कर सकते हैं इसमें suppose करें कि अगर कुछ number of molecules N1 हैं जिनकी velocity C1 है और इसी तरह कुछ number N2 है और उनको किसी और velocity के उपर C2 के उपर हैं और कुछ number जो उनसे हैं molecules के वो C3 के उपर हैं और इस तरह यह चलता जा रहा है तो हमारे पास C bar square जो के mean square velocity है वो किसके बराबर होती है वो होती है जी N1 C1 square प्लस N2 C2 square प्लस N3 C3 square प्लस अप टो जहां तक वो चलता जा रहा है divided by N1 plus N2 plus N3 plus so on तो यह जो नीचला denominator है that is N1 plus N2 plus N3 is equal to capital N सही है तो यह मेरे पास क्या रह जाएगा C bar का square is equal to अगर उपर से मैं कोमल लूँ तो N1 plus N2 plus N3 जब बाहर आ जाएगा तो यह सारा का सारा N मन जाएगा और नीचे भी denominator में भी यह सारी की सारी value N है तो वो यही कह रहा है कि जो C bar का square है that is the average of the square of all the velocities इसका मतलब क्या है कि आपके पास container में जो different velocities मुझूद थीं suppose चार velocities थीं C1, C2, C3 and C4 different जोंसे molecules हैं different चार velocities पे exist कर रहे हैं यह इस पे होगा यह इस पे यह इस पे यह फिर इस पे स्केर है तो अगर मैं इसका स्केर हदम करने के लिए इसका अंडर उट लूँ तो मेरे पास एक नई टर्म आ जाती है जिसको हम क्या कहते हैं root mean square velocity जिसको हम CRMS भी लिखते हैं यह important concept है जो कि हम use करते हैं root mean square velocity तो यह हमारे पास यहां से आती है और इसका जो लैदा वाला formula है आपकी बुक में दिया हुआ that is 3RT over M आप higher classes में अगर इसको study करेंगे तो इसकी यह विली derivation भी आप study करेंगे लेकिन यहां पे उसने mention नहीं की वी तो हमें भी जानने की जूरत नहीं कि यह formula कहां किया है हमें तरफ यह formula as it is जिनता है वो याद रखना है कि CRMS is equal to 3RT over M होता है अब M क्या है capital M जब भी है यह molecular math है T temperature और उसी तरह general gas constant और CRMS is root mean square velocity तो यह थोड़ी सी equations थी जो के kinetic molecular theory से related थी अब हम आगली बात करते हैं जो हमने आगे study किया था कि जो उनसा है clausius ने हमने पड़ा था कि जो clausius है इसने क्या किया था he deduced gas laws तो यह जो भी हमने clausius ने question दी है उससे हम different जोंसे है gas laws जो हम पढ़के आए में उनको deduce करेंगे kinetic molecular theory की terms में यह चोटी चोटी डेरिवेशन है और यह एकसर question में आपसे exams में पूछ भी लेता है तो explanation of gas laws from kinetic theory of gases कि kinetic theory जो अभी हमने पड़ी है equations उसको use करते वे हमने अपने gas laws को प्रूव करना है तो सबसे पहला आता है जी boils law boils law हम प्रूव करेंगे अपनी kinetic molecular theory of gases से अब हमें पता है कि kinetic energy जो आखरी postulate था हमारी kinetic theory का कि kinetic energy किसी भी gas की directly proportional होती है उसके absolute temperature के उपर अब यहाँ पर चूंके हमने पूरी derivation of kinetic theory नहीं पड़ी इसलिए हमें kinetic energy का formula जो है वो हमें नहीं पता लेकिन उसने आपको दे दिया हुआ है that is one by two mn c bar का square यह कहां से आया यह अगर आप kinetic theory को derive करेंगे तो उसमें यह formula पैदा होगा लेकिन यहाँ पर उसने चूंके हमें derivation नहीं करवाई इस वजह से हम इसको study नहीं कर रहें तो यह formula है इस formula को जब मैं इधर put करूंगा तो यह हो जाएगा one by two mn c bar square is directly proportional to t और जब यह directly proportional का sign खत्म होगा तो यह हो जाएगा kt अब यह हमने उपर अपनी equation लिख दी अब हम general जूंसी equation थी हमारे पास वो उसकी तरफ आते हैं जो के kinetic theory की equation थी वो कहती pv is equal to one by three अब हमने इस equation को इस terms में लेकर आना है तो अब अगर मैं two से multiply और two से divide कर दूं इस equation को तो यह हो जाएगा two by three one by two m and c का square मैंने कुछ भी नहीं किया मैंने इस equation को multiply and divide by two कर दिया है तो यह two multiply two divide कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन जब इसको मैंने इस तरफ इस शकल में लिखा तो यह equation बन गई अब इसको मैं replace कर दूंगा इसके साथ पी वी is equal to two by three into one by two m and c square यह equation थी यह सारी term ब्राबर होती है अभी हम उपर पड़के आए है के टी के पी वी is equal to two by three के टी अब हम boys law को basically study का रहे हैं तो boys law में condition थी temperature जो है वो constant होता है अगर temperature constant हो जाए तो k तो constant पहले ही है two और three भी constant है तो पी वी is equal to constant यह पूरी की पूरी value जुनती है वो constant k को लाएगी तो यह क्या हुआ हमारा boys law प्रूव हो गया boys law has now been proved pv is equal to constant pv is equal to k second law था हमारा Charles law प्रूव हो जाएगा अब भी जो उपर हमने equation यह वली लिखी that is pv is equal to two by three k t अब इसी equation से मैं Charles law को prove कर लेता हूँ pv is equal to two by three k t अब अगर मैं v को उधर ही रहने दूँ तो यह हो जाएगा two by three p k into tp इदर आके divide होगे अब अगर आपको Charles law याद हो तो Charles law जूनता है वो applicable होता था जब pressure जो था वो constant होता था हम कहते थे when pressure is constant तो v जो है temperature के directly proportional होता है volume बढ़ा हो तो temperature जो है वो बढ़ जाता है तो यह सारी की सारी term क्या हो गई एक निया constant बन गया v is equal to k bar k bar को मैं निया constant नाम दे रहा हूँ two k over three p था k constant है two over three भी constant pressure अगर constant करते हैं तो यह सारी value एक निया constant बन जाएगी t के बराबर और v over t is equal to k bar ये equation किसकी थी ये equation थी जी आपके पास charge law की तो यहां से आपका charge law भी जो है वो प्रूव हो गया कि v over t is equal to k bar के volume और temperature को हम डिवाइड करें अगर उनकी ratio लें तो वो constant रहती है तो यह इसी तरीके से चोटी चोटी derivations हैं जो के question के तोर पे पूछ ली जाती है कि किस तरीके से आपकी kinetic theory जो है वो आपके gas laws को follow करती है अगला law जो हम study करने जा रहे हैं अगला law जो हम study करने जा रहे है तो हम suppose कर लेते हैं कि हमारे पास दो gases है consider two gases ठीक है जी one and two जो के क्या है same pressure and volume पे है pressure and volume are constant अब number of molecules gas one के लिए कितने होंगे gas one और gas two के लिए gas one के लिए number of molecules will be n1 इसके लिए हो जाएंगे n2 mass of the molecules different होगा m1, m2 similarly जो है इनकी velocities जो है वो different होंगे c1 का square and c2 का square अब अगर मैं इसको उस term में लिखूँ जो हमारी kinetic theory थी वो क्या थी pv is equal to 1 by 3 m and c bar का square अब अगर मैं इसको gas one और gas two के लिए लिखूँ gas one and gas two तो ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा pv is equal to 1 by 3 m1 n1 c1 bar का square इन दोनों को अब अगर मैं equalize कर दूँ equations को तो ये हो जाएगा one by three m1 n1 c1 bar का square is equal to one by three m2 n2 c2 bar का square ये इससे cancel out हो जाएगा और मेरे पास जो final form बचेगी वो ये होगी ये एक equation मेरे पास आगे इसको मैं equation one कह देता हूँ अब हमें पता है कि दोनों gases same temperature के उपर हैं तो जब ही हमने बात की है कि kinetic energy जो है वो temperature के directly होती है तो gas one की जो kinetic energy होगी kinetic energy of gas one वो बराबर होगी kinetic energy of gas two तो ये टेंपरेचर दोनों का same है अब kinetic energy के formula के मताबिक ये होता है one by two m one c one का square this is equal to one by two m c two bar का square ये kinetic energy पर molecule है इस वज़ा से वो capital N जो है यहां पे वो खतम हो गया है ये cancel out हो जाएगा और ये बज़ जाएगा m one c one का square bar is equal to m two c two bar का square ये मेरे पास equation number two आ गई अब अगर मैं equation one और equation two को divide करूं तो वो क्या हो जाएगा m one n one c one bar का square is equal to m two n two c two bar का square और मैं divide कर रहा हूँ equation number two से equation one को ये होज़े किजीए ये इससे cancel out ये इससे cancel out हो गया ये ये और ये हो जी तो हमारे पस result क्या बचा n one is equal to n two number of molecules of gas one is equal to number of molecules of gas two और हमारा avogadro's law भी ये ही कहता था कि same temperature और pressure और volume के उपर किसी भी दो gases के number of molecules आपस में fame होते हैं तो हमने क्या किया kinetic theory से avogadro's law को प्रूव कर लिया तो ये derivation easy है और ये अपसर पूछ ली जाती है या तो sometimes question आता है कि सब के सब gas laws drive करो या फिर दो से तीन number में कोई एक ये दो gas laws वो पूछ लेता है कि ये वाला gas law जो है मुझे kinetic theory से derive करके दिखाओ आखरी law है ये ground law of diffusion ground law of diffusion क्या था वो ये था कि rate of diffusion is inversely proportional to the square root of the density of any gas जिसको हम study कर रहे है अब यहां पर जो बता रहा है वो कि सी बार का जो formula होता है that is 3 pv over m अब अब अगर इसका मैं square root ले लूँ तो ये हो जाएगा under root c bar का square is equal to 3 pv over m अब ये volume को उठा के अगर मैं नीचे ले आऊँ इसको मैं यहीं पर लिख देता हूँ तो ये इस शकल में आ जाएगा 3 p divided by m ये जो volume है जब ये नीचे आएगा तो ये multiply नहीं होगा ये m के नीचे चला जाएगा ये शकल बन जाएगा इसकी अब हमें पता है कि mass per unit volume is equal to density density का formula ये है कि mass over volume तो ये जो density है इसको मैं यहाँ पर release कर दूँगा तो ये होजाएगा अंडरूट c bar का square is equal to 3p over d अब वो कहता है जी के अंडरूट जो c bar है किसी भी gap की जो velocity है वो directly proportional होती है उसके rate of diffusion से capital उसके r से r is rate of diffusion तो अब अगर मैं इसको r से replace कर दूँ वेतिकली equation ये थी अब ये चुँके r के directly proportional है तो मैं इसको r लिख दूँगा अब pressure अगर मैं कर दूँ constant constant pressure पे तो ये हो जाएगा rate is inversely proportional to under root d और ये ही equation क्या थी this was the graham's law of diffusion ग्राहम का जो diffusion का law था वो law भी यही कह रहा था कि आपके पास constant pressure के उपर जो rate of diffusion और diffusion होती है वो inversely proportional होती है density of the gas की तो ये हमारा topic था आज का kinetic theory of molecular gases जिसके अंदर सबसे पहले हमने पढ़ी history जिसमें different scientists और उनके काम देखे फिर हमने पढ़े postulates के कौन-कौन से points है basic जो के वो हमें बताता है फिर हमने clausius ने जो equation दी थी clausius equation वो हमने study की के pv is equal to 1 over 3 mn c square होता है फिर हमने c square का concept study किया कि वो क्या होता है फिर वहाँ फिर हमने c rms की value जुनती है वो निकाली उसके बाद फिर हमने deduction of gas laws को पढ़ा deduction of gas laws from कहां से from kinetic theory कि kinetic theory से किस तरीके से हम अपने gas laws को derive कर सकते हैं उसमें हमने अपने चार law बड़े boils law, charles law, avogadros and graham तो इन में से कोई law भी आप से पूछा जाए तो वो आपकी derivation आपको आनी चाहिए कुछ एक आपको equation जूनती हैं वो याद करनी पड़ेंगी जिन में से एक यह है दूसरी kinetic energy की है that is one by two mn c bar का square और फिर c bar का वो जो formula था Maxwell equation और वो सारी चीज़े तो यह हमारा आज का topic था अब हम यहाँ पे भी हमने gas laws की study किया अब हम अगले topic के अंदर temperature का change देखेंगे कि temperature किस तरीके से हमारी kinetic energy kinetic theory में अपना roll play करता है तो यह हमारा आज का topic था क्या हमाँ यह